Hello guys, what's up, क्या हाल चाल है सबके? I hope कि सब लोग अच्छे होंगे। This is your Nv sir और आज हम रफ्तार से करने वाले हैं कॉम्प्लेक्स नंबर्स, ठीक है। इसके मिनिमम एक से दो क्वेश्चन आते ही आते हैं। इसको फटाफट से इसके जो आठ मार्क्स है उसको मुट्ठी में करने वाले हैं, ठीक है। तो बहुत ही शॉर्ट सेशन होगा, but definitely it will add a lot of value to your IIT JEE preparation, ठीक है। तो जल्दी से चालू करेंगे रफ्तार से, एक बार कॉम्प्लेक्स नंबर्स का रिवीजन किया जाए, ठीक है। तो यार सबसे पहला जो टॉपिक होता है वो होता है आयोटा की पावर्स कैसे निकालते हैं। आयोटा की अगर आपको बड़ी बड़ी पावर्स निकालनी है तो बस आपको क्या करना है, जो लास्ट टू डिजिट्स है, जो लास्ट टू डिजिट्स है उसको फोर से डिवाइड करो और रिमाइंडर निकाल लो बस। इसका रिमाइंडर थ्री आएगा, तो बस इसका जो वैल्यू होगा वो आयोटा क्यूब यानी कि माइनस आयोटा के बराबर होगा। आयोटा का वैल्यू आपको पता ही है square root of minus one होता है। सिमिलरली इसका वैल्यू कितना आएगा फटाफट से बताओ। लास्ट टू डिजिट्स को डिवाइड करना होता है फोर से, तो बत्तीस आ जाएगा, इसका रिमाइंडर एक आएगा, इसका मतलब आयोटा की पावर वन। और इसमें एक प्रॉपर्टी भी होती है कि अगर आप कोई भी चार कॉन्जिक्यूटिव पावर्स ले लोगे, कॉन्जिक्यूटिव मतलब लगातार, जैसे 64, 65, 66, 67, तो उसका वैल्यू हमेशा जीरो ही आएगा। ये एक एग्जाम्पल है, आप कोई भी चार कॉन्जिक्यूटिव पावर्स को ऐड करोगे उसका सम हमेशा जीरो ही होता है। ये एक आयोटा की प्रॉपर्टी भी है, क्योंकि चार चार के बाद वो रिपीट करता है, तो चार का सम जीरो होता है हमेशा, ठीक है। क्लासिफिकेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स की बात करेंगे। क्लासिफिकेशन की बात करें तो प्योरली रियल, प्योरली रियल तभी होगा जब आपका इमेजिनरी पार्ट जीरो हो जाए। ये जो इमेजिनरी पार्ट है अगर ये जीरो हो गया तो उसको हम बोलेंगे प्योरली रियल। प्योरली इमेजिनरी मतलब जब रियल पार्ट जीरो हो जाए, अगर रियल पार्ट जीरो है तो प्योरली इमेजिनरी। और अगर बी का वैल्यू नॉन जीरो है, अगर बी का वैल्यू कुछ ना कुछ है जीरो के अलावा, तो उसको हम बोलते हैं इमेजिनरी नंबर, ठीक है। और आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे square root of complex number. इसका एक शॉर्टकट होता है, इसका एनवी स्टाइल आपको आना चाहिए, नहीं आता है तो एक बार फटाफट से ये जो फॉर्मूला है उसको आप एक बार देख लो, और इसको मैं एक्सप्लेन भी कर देता हूं एक एग्जाम्पल से। जैसे मान लो आपको इसका स्क्वायर रूट निकालना है। अब सबसे पहली बात तो ये कि जब भी आपको स्क्वायर रूट निकालना होता है हमेशा दो आंसर आते हैं, आपको पहले ही प्लस माइनस तो बाय डिफॉल्ट लगा ही देना है, ठीक है। प्लस माइनस तो आएगा ही आएगा। जो साइन बीच में, बीच में कौन सा साइन है, बीच में प्लस साइन है सर, तो आप भी बीच में कौन सा साइन लगाओगे, जो बीच में साइन है वही आपको कॉपी पेस्ट करना है। तो इतना एक बेसिक डायग्राम तो आप बना ही लो। यहाँ पे एक आयोटा आएगा ही आएगा, ठीक है, तो वो भी आप लगा दिया करो। बस अब आपको ये एक्स और वाई का वैल्यू निकालना है। तो एक्स का वैल्यू निकालने के लिए ये फॉर्मूला होता है और वाई का वैल्यू यहां से आएगा। तो बस अब आपको क्या करना है, ये फॉर्मूला में वैल्यू पुट करनी है। तो एक्स स्क्वायर, तो ये आएगा under root of three square plus four square. तो under root of three square plus four square कितना होता है, फाइव होता है ना, अपने को ट्रिपलेट वैसे भी पता ही है। तो ये फाइव आ जाएगा, उसमें आपको करना है प्लस ए करना, तो ये वाला नंबर है ना, ये वाला नंबर आपको प्लस करना है, तो plus three divided by two. Similarly y square का जो वैल्यू होगा वो five minus three divided by two होगा। तो यहां से x का वैल्यू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा x का वैल्यू टू आ जाएगा और y का वैल्यू आ जाएगा वन, ठीक है। x का वैल्यू आ गया टू और y का वैल्यू आ गया वन। अब देखो यार, यहाँ पे आपको प्लस माइनस नहीं लेना होता है, यहाँ पे आपका x square four आएगा। आप बोलोगे सर x का वैल्यू तो प्लस माइनस टू है, बट प्लस माइनस तो पहले ही लगा दिया ना यार, तो आपको प्लस माइनस नहीं लेना होता है, ठीक है। सीधा यहाँ पे जो भी x और y की वैल्यू आएगी वो सब्सटीट्यूट करो, ये आपका फाइनल आंसर बनेगा, ठीक है। और आगे बढ़ेंगे फटाफट से, अब बात करेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ मॉड्यूलस। प्रॉपर्टी, सारी प्रॉपर्टीज हम डिस्कस करेंगे। मॉड्यूलस सबसे पहले तो निकालते कैसे, तो अगर कोई भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर गिवन है, जैसे यही वाला कॉम्प्लेक्स नंबर है थ्री प्लस फोर आयोटा, तो इसका मॉड्यूलस कैसे निकालेंगे, under root of three square plus four square होता है, यानी कि फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो under root of x square plus y square इसका फॉर्मूला होता है, आराम से आप इसको लगा सकते हो। मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन में इसको स्प्लिट कर सकते हो, ये दोनों आप एक साथ याद कर लो। अगर मल्टीप्लीकेशन में है दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स अलग अलग स्प्लिट कर सकते हैं, डिवीजन में भी आप अलग अलग स्प्लिट कर सकते हो। ये वाली प्रॉपर्टी तो यार बहुत सिंपल है कि अगर z हो या z बार हो, सबका मॉड्यूलस तो सेम ही आएगा, क्योंकि under root of x square plus y square, square है ना वहां पे, तो अगर माइनस एक्स भी होगा तो भी वो माइनस एक्स का स्क्वायर करो या एक्स का स्क्वायर करो, एक ही बात है। और लास्ट वाली जो प्रॉपर्टी है वो पावर की प्रॉपर्टी है कि भाई अगर जैसे इसमें क्वेश्चन ऐसा आता है कि z की पावर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री इसका मॉड्यूलस बताओ, है ना, ये आपसे पूछेंगे। So this will be same as, this will be same as mod z की पावर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, मतलब पहले पावर करो फिर मॉड्यूलस लो, या फिर पहले मॉड्यूलस ले लो फिर पावर करो, आंसर सेम ही होता है। तो आप सीधा मॉड्यूलस निकाल लो और उसकी पावर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, वो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह की प्रॉपर्टीज आप यूज कर सकते हो। और आगे बढ़ेंगे, कॉन्जुगेट की जो प्रॉपर्टीज होती है उसकी बात करेंगे। कॉन्जुगेट को आप हर जगह स्प्लिट कर सकते हो, चाहे प्लस हो, ये एक प्रॉपर्टी में चार प्रॉपर्टी है बेसिकली, है ना, दोनों के बीच में प्लस हो या माइनस हो या मल्टीप्लीकेशन हो या डिवीजन हो, कुछ भी हो, आप बेसिकली इंडिविजुअल दोनों के माथे पे टोपी पहना सकते हो, है ना। कॉन्जुगेट मतलब बार, जेड बार, तो आपका बार बार दोनों में लग जाएगा, बार बार, <laughs> ठीक है। और यहाँ पे second property most important property है, जितनी भी आइडेंटिटीज होती है वो यहीं से बनती है, ठीक है। तो z square equal to z z bar. अब आइडेंटिटीज की बात करें, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कल को आपको ये पूछ लिया कि z one plus z two इसका मॉड्यूलस इसका होल स्क्वायर, तो क्या यहाँ पे a square plus b square plus two a b लगेगा? नहीं, कॉम्प्लेक्स नंबर में ये सब होता ही नहीं है। कॉम्प्लेक्स नंबर में ये प्रॉपर्टी लगानी होती है आपको हमेशा। तो बेसिक्स पे फोकस करो, अगर आप बेसिक्स पे फोकस करोगे तो इसको क्या लिखोगे, ये मॉड्यूलस ऑफ z का स्क्वायर लिखा हुआ है, तो मॉड्यूलस ऑफ z का स्क्वायर क्या होता है, z z बार होता है। ये वाली प्रॉपर्टी लगाओ, z और z बार, और अभी अभी हमने पढ़ा कि जो बार है उसको आप इंडिविजुअल स्प्लिट कर सकते हो, तो बस अब यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो एक्चुअली चार अलग अलग टर्म्स आएगी, Z one Z one bar, फिर z one z two bar, फिर z two z one bar और plus z two z two bar. चार अलग अलग टर्म्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी और अगेन मतलब सब अलग अलग है तो आप ऐड नहीं कर सकते हो, ठीक है। यस, अगली प्रॉपर्टी क्या है, प्रॉपर्टी नंबर थ्री एंड फोर। ये सिंपल है, अगर कोई भी नंबर है जो प्योरली रियल है तो उसका जो कॉन्जुगेट होगा वो उसी के बराबर होगा, और अगर कोई भी नंबर है जो प्योरली इमेजिनरी है, आप इमेजिन करो ना, जैसे फॉर एग्जांपल कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है जो कि थ्री आयोटा है, तो उसका जेड बार क्या आएगा। जब भी आपको बार निकालना होता है ना तो आयोटा को रिप्लेस करो माइनस आयोटा से, ठीक है, आयोटा को रिप्लेस करो माइनस आयोटा से, आप कॉन्जुगेट बता सकते हो। ये आप हर जगह कर सकते हो, है ना। मैंने कुछ बच्चों को देखा है कि वो क्या करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक बार एग्जाम में आया था कि iota plus one iota minus one, इसका कॉन्जुगेट बताओ, इसका कॉन्जुगेट एक बार एग्जाम में आया था, तो बच्चा पता क्या कर रहा था, बच्चा ऐसा कर रहा था कि इसको पहले x plus i y form में कन्वर्ट कर रहा था रैशनलाइज करके, और फिर उसका कॉन्जुगेट ले रहा था। ऐसा नहीं करना होता है आपको, सीधा अगर इसका कॉन्जुगेट पूछा है, इसका कॉन्जुगेट अगर पूछा है तो जहां जहां पे आयोटा है वहां वहां पे माइनस आयोटा पुट कर दो, ये आपका कॉन्जुगेट आ गया, खत्म, है ना। अगर इवन जैसे आपने आगे चल के आप पढ़ोगे कि एक्सपोनेंशियल फॉर्म भी होता है ना, ये e की पावर आई थीटा, तो इसका कॉन्जुगेट क्या आएगा, e की पावर माइनस आई थीटा। तो कोई भी किसी भी फॉर्मेट में कॉम्प्लेक्स नंबर है, आयोटा को रिप्लेस करोगे माइनस आयोटा से, कॉन्जुगेट आ जाएगा, ठीक है। यस, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ आर्ग्यूमेंट। आर्ग्यूमेंट की जितनी भी प्रॉपर्टीज होती है those are same as properties of log, और ये जितनी भी प्रॉपर्टीज मैं आपको बता रहा हूं यहां से सवाल आता ही आता है, तो ये सारी प्रॉपर्टीज आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, पहले आर्ग्यूमेंट की प्रॉपर्टीज पे आने से पहले प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट कैसे निकालते हैं वो भी एक बार देख लेते हैं। अब प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट क्या होता है, देखो वैसे जो आर्ग्यूमेंट होता है उसकी इनफाइनाइट वैल्यूज होती है क्योंकि वो रिपीट करता है, लेकिन principal argument is that argument जिसका वैल्यू हमेशा माइनस पाई और पाई के बीच में ही रहता है, ठीक है। Principal argument is that argument जिसका वैल्यू हमेशा माइनस पाई और पाई के बीच में ही रहता है। अब देखो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट निकालने का ये तीन स्टेप का मेथड होता है, ये वैसा ही होता है, ऑलमोस्ट सिमिलर होता है जैसा हम ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन में प्रिंसिपल सॉल्यूशंस निकालते हैं, बट ये थोड़ा अलग है, ये है प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट, तो दोनों को मिक्स मत करना। वहां का मेथड सिमिलर है बट सेम तो नहीं है। जैसे एक एग्जांपल से हम सीखेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपको एक कॉम्प्लेक्स नंबर गिवन है, इसका आपको प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट आपको निकालना है। तो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट कैसे निकालेंगे, पहला स्टेप क्या होता है, आपको फॉर्मूला यूज करना है tan alpha equal to mod of b, ये ए प्लस आयोटा बी है तो बी डिवाइडेड बाय ए, तो ये इसका मॉड ले लो, मॉड ले लोगे तो रूट थ्री आ गया, मतलब अल्फा का वैल्यू सिक्सटी डिग्री आ गया, पाई बाई थ्री आ गया। अब सेकेंड स्टेप में आपको आइडेंटिफाई करना होता है क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, एक्स का वैल्यू नेगेटिव है और वाई का वैल्यू पॉजिटिव है, तो ये पॉइंट कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा? ये तो सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। एक्स नेगेटिव है और वाई पॉजिटिव है। अब अगर सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट, अब ये टेबल आपको याद रखना है। सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है? पाई माइनस अल्फा होता है बस। तो यहाँ पे आप लगा दो pi minus pi by three, मतलब टू पाई बाई थ्री आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट निकालते कैसे वो आपको समझ में आ गया। अब हम आते हैं properties. Properties are same as properties of log. जैसे लॉग एम एन तो log m plus n, log m by n तो log m minus log n, है ना। अगर कोई पावर है तो पावर आगे आ जाएगी। और z बार का जो आर्ग्यूमेंट होता है वो माइनस आर्ग्यूमेंट ऑफ z होता है। इसमें आप चाहो तो हर चीज में आप प्लस माइनस टू के पाई भी लगा सकते हो, जो कि अपना एक एडजस्टिंग फैक्टर होता है, क्योंकि अगेन आर्ग्यूमेंट है ये, तो आर्ग्यूमेंट की इनफाइनाइट वैल्यूज होती है। ठीक है, तो आप प्लस माइनस टू के पाई भी चाहो तो लगा सकते हो, बट JEE मेन में जितने भी क्वेश्चंस आते हैं ना उसमें आपको जनरली ये लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। आप पीवाईक्यू सॉल्व करके देखना, उसमें इसकी जरूरत पड़ती नहीं है, तो हम ज्यादा लोड नहीं लेंगे, स्पेशली फॉर JEE मेन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, रिप्रेजेंटेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स की बात करते हैं। रिप्रेजेंटेशन में चार तरह के रिप्रेजेंटेशन होते हैं। एक कार्टेशियन फॉर्म, कार्टेशियन फॉर्म वही जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, एक्स प्लस आई वाई, उसी का नाम है Cartesian form. Polar form trigonometric form भी होता है। पोलर फॉर्म ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म में यह है r cos theta plus iota sine theta. यहाँ पे आर क्या है? R is the modulus of z, और थीटा क्या है? Theta is the argument of z. मतलब वही आप प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट यूज कर सकते हो यहाँ पे। तो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट आपको निकालना आ ही गया है, और modulus under root of x square plus y square होता है। तो किसी भी कार्टेशियन फॉर्म में अगर कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर गिवन है तो आप उसको पोलर में कन्वर्ट कर लोगे, आर निकालो, थीटा निकालो और सब्सटीट्यूट कर दो, तो आराम से आपका आंसर आ जाएगा। और अगर इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लोगे तो ये भी आप कन्वर्ट कर लोगे। इसमें भी वही करना है, आपको आर निकालना है, थीटा निकालना है और दोनों का वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देना है। अगेन are क्या है? Under root of x square plus y square. Theta क्या है? Principal argument. Principal argument कैसे निकालते हैं वो हमने यहाँ पे सीख ही लिया है। ठीक है, तो ये डेफिनेटली आप आराम से कर सकते हो। और लास्ट होता है वेक्टर फॉर्म। वेक्टर फॉर्म में कुछ नहीं होता है। वेक्टर फॉर्म का जो यूज है ना वो ज्योमेट्री में आएगा, तो ज्योमेट्री में जब इसका एप्लीकेशन आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। बट इसमें क्या होता है, जो भी आपका कॉम्प्लेक्स नंबर है उसको आप आई और जे में, तो all complex numbers are two D vectors basically, कभी भी के कैप नहीं आता है, तो टू डी वेक्टर्स की तरह ये बिहेव करते हैं। ठीक है, और आगे बढ़ेंगे, डीएमटी की बात करेंगे, डी मोवरेज थ्योरम, जहां से अगेन JEE में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके दो स्टेटमेंट होते हैं। पहला जो स्टेटमेंट है वो तो सिंपल है, अगर एन आपका लेट से कोई नेचुरल नंबर है, if n is a natural number, let say कि पावर फाइव है या पावर सेवन है या पावर एट नाइन टेन, कोई भी नेचुरल नंबर आप ले लो, तो फिर उसमें क्या होता है कि ये एन और थीटा मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो cos n theta plus iota sine n theta आपका एंगल आ जाएगा। ठीक है, और अगर जो पावर है वो फ्रैक्शनल पावर है, फ्रैक्शनल पावर है तो फिर आपको ये वाला स्टेटमेंट यूज करना पड़ेगा, जिसमें कि ये आपको याद करना पड़ेगा P theta plus two K pi divided by Q होता है, और सेम एंगल यहाँ पे भी है, है ना। तो कॉस, ये एंगल को आप थोड़ी देर के लिए फाई बोल दो तो cos phi plus iota sine phi, और वो फाई का वैल्यू आपको याद करना है P theta plus two K pi divided by Q. यहाँ पे जो के होता है ना, टू के पाई वाला जो के है, वो के का वैल्यू आप पुट कर सकते हो जीरो से लेके क्यू माइनस वन तक आप सब्सटीट्यूट कर सकते हो। मतलब के की मल्टीपल वैल्यूज आएगी, जितनी के की वैल्यू आएंगी उतने रूट्स आएंगे। तो यहीं से आपका cube root of unity, nth root of unity, उन सब के डेरिवेशंस यहीं से चालू होते हैं। हालांकि हम डेरिवेशन में अभी नहीं जा सकते ऑब्वियसली, क्योंकि हम यहाँ पे फास्ट रिवीजन पे फोकस कर रहे हैं, सो that आपके मैक्सिमम नंबर बन पाए मिनिमम टाइम के अंदर, ठीक है। यस, तो अभी हम डेरिवेशंस में नहीं जाएंगे, बट मैं आपको एक क्विक आइडिया बताता हूं कि क्यूब रूट ऑफ यूनिटी की क्या-क्या प्रॉपर्टीज है, एग्जाम में कैसा क्वेश्चन आ सकता है, उसको, उसमें क्या-क्या प्रॉपर्टीज आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। तो वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। देखो, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के टोटल तीन रूट होते हैं। क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के तीन रूट होते हैं, एक वन, एक ओमेगा, एक ओमेगा स्क्वायर। एक तो आपको ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर का वैल्यू याद होना चाहिए। वैल्यू मैंने तो ऐसे याद किया है कि जो स्क्वायर है वो नेगेटिव है। भाई जनरली क्या होता है, जो होल स्क्वायर होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है, लेकिन ये तो कॉम्प्लेक्स दुनिया है, यहाँ पे सब उल्टा फुल्टा ही होता है। तो यहाँ पे जो स्क्वायर है वो नेगेटिव है और जो स्क्वायर नहीं है वो पॉजिटिव है, ठीक है। तो एक तो आप ये कार्टेशियन फॉर्म में इसको याद करो, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। इवन वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन आते हैं यार JEE में, खाली वैल्यू वैल्यू पे आपको क्वेश्चन पूछ लेंगे, ठीक है। और आपको ओमेगा की वैल्यू यूलर फॉर्म में भी याद होनी चाहिए। यूलर फॉर्म में वैल्यू ये होती है two pi by three. Actually आप इसको जनरलाइज भी कर सकते हो, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी में टू पाई बाई थ्री है, अगर फोर्थ रूट ऑफ यूनिटी होता तो टू पाई बाई फोर होता, एनथ रूट ऑफ यूनिटी में टू पाई बाई एन होता है, वो भी हम देखेंगे अभी। बट ये टू पाई बाई एन होता है और ये ओमेगा का स्क्वायर है, तो इसी को स्क्वायर करना है बस, तो ये फोर पाई बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, प्रॉपर्टीज की बात करते हैं। तो पहली प्रॉपर्टी क्या है कि one plus omega plus omega square, यानी कि जो सम ऑफ रूट्स है वो जीरो होता है। जो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है, इन तीनों का product, product of roots is equal to one. ये तो आप वैसे भी समझ सकते हो कि ओमेगा इसका रूट है, अगर रूट है तो सेटिस्फाई करेगा ना, ओमेगा को इसमें पुट कर दो, omega cube equal to one आ गया। और एक और प्रॉपर्टी ये होती है कि अगर आप वन ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर तीनों की पावर are कर दो, तीनों की पावर are कर दिया मैंने, तो इसका वैल्यू या तो थ्री आएगा या जीरो आएगा। अब इसका वैल्यू थ्री तब आएगा जब r is a multiple of three. अगर आप आर का वैल्यू थ्री लेते हो या सिक्स लेते हो, कोई भी थ्री का मल्टीपल अगर आप लेते हो आर का वैल्यू, तो ये थ्री आएगा। ये थ्री इसलिए आएगा फिर ये वन बन जाएगा ना। मान लो मैंने आर का वैल्यू थ्री ले लिया तो ये ओमेगा क्यूब हो गया, ओमेगा क्यूब तो वन होता है, तो ये भी वन, ये भी वन और ये भी वन हो जाएगा, इसीलिए थ्री आता है। बट अगर आर आप एक ऐसा नंबर लोगे जो थ्री का मल्टीपल नहीं है, फॉर एग्जाम्पल are को टू ले लिया, फोर ले लिया, है ना, या एट ले लिया, इस तरह के नंबर्स लोगे तो इसका वैल्यू हमेशा जीरो ही आएगा, क्योंकि फिर ये one plus omega plus omega square वाले फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा, तो फिर उसका वैल्यू जीरो ही बनता है। ठीक है, एक और प्रॉपर्टी होती है क्यूब रूट ऑफ यूनिटी को अगर आप प्लॉट करोगे तीनों के तीनों रूट्स को, ये वन है, ये ओमेगा है और ये ओमेगा स्क्वायर है, तीनों को प्लॉट करोगे तो हमेशा आपको एक इक्विलेटरल ट्राइंगल मिलता है। क्या मिलता है? इक्विलेटरल ट्राइंगल मिलता है। उस इक्विलेटरल ट्राइंगल की जो साइड लेंथ है वो रूट थ्री होती है। जो एरिया है इस इक्विलेटरल ट्राइंगल का वो थ्री रूट थ्री बाई, अगर साइड आ गई तो एरिया तो आ ही जाएगा ना, root three by four A square. तो साइड आ गई, साइड याद कर लो, एरिया तो आप इक्विलेटरल है तो निकाल ही लोगे, root three by four A square. और जो सेंट्रॉइड होता है ना इस ट्राइंगल का, वो ओरिजिन है। ये जो ब्लू वाला ट्राइंगल आपको दिख रहा है उसका centroid is this particular point which is origin. अब ये सिंस ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है तो यही सेंट्रॉइड है, यही सरकम सेंटर है, यही इन सेंटर भी है और यही ऑर्थो सेंटर भी है, सब कुछ यही है। इक्विलेटरल में सब कुछ कोइंसाइड करता है, वो प्रॉपर्टी आपको पता ही है। ठीक है, और आगे बढ़ेंगे, अब हम बात करेंगे एनथ रूट ऑफ यूनिटी की बात करते हैं। एनथ रूट ऑफ यूनिटी में भी सब कुछ सेम होता है जैसा क्यूब रूट ऑफ यूनिटी में किया, बस यहाँ पे नंबर ऑफ रूट्स कितने होंगे, एन। तो z की पावर n इक्वल टू वन, इतने सारे रूट्स होंगे, n नंबर ऑफ रूट्स होंगे। पहला जो रूट है वो वन है, बाकी जितने, अच्छा जो वन होता है ना, one is the only real root of this equation. बाकी alpha, alpha square, alpha cube, ये जितने भी है ये सारे के सारे कॉम्प्लेक्स नंबर्स है। वन जो है वो खाली एक रियल है, बाकी सब क्या है, बाकी सारे के सारे complex number. One is basically वो भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर है बट वो प्योरली रियल है। तो अगर आपको ऐसा बोला जाए कि नॉन रियल रूट्स कितने होते हैं, तो नॉन रियल रूट्स होते हैं n minus one, but real और रियल रूट होता है एक ही, एक रियल है, बाकी सब नॉन रियल है। Total number of roots are n. ठीक है, अब यहाँ पे अल्फा का वैल्यू क्या होता है, e की power iota two pi by n. जैसे फोर्थ रूट ऑफ यूनिटी है तो टू पाई बाई फोर, तो अल्फा का वैल्यू आपको याद होना चाहिए। जैसे ओमेगा का वैल्यू हमने याद किया था two pi by three, fourth root of unity है तो two pi by four, fifth root of unity है तो टू पाई बाई फाइव, तो basically two pi by n, two pi by n होता है। यहां पे जो सम ऑफ रूट्स अगर आप करोगे तो सम ऑफ रूट्स का वैल्यू जीरो होता है। यहां पे भी सम ऑफ रूट्स का वैल्यू कितना है, सम ऑफ रूट्स इधर भी जीरो है और सम ऑफ रूट्स इधर भी जीरो है। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की अगर मैं ये जितने भी रूट्स है उन सबको अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स यहां पे कितना है, यहां पे जो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है वो वन है, बट यहां पे क्या होता है ना, यहां पे प्रोडक्ट ऑफ रूट्स वन तभी आएगा जब एन का वैल्यू ऑड होगा। जैसे क्यूब रूट ऑफ यूनिटी मतलब एन का वैल्यू थ्री है, मतलब एन का वैल्यू ऑड है, इसीलिए उसमें वन होता है।
बट अगर आप फोर्थ रूट ऑफ यूनिटी की बात करोगे या सिक्स्थ रूट ऑफ यूनिटी की बात करोगे या एथ रूट ऑफ यूनिटी की बात करोगे तो उसमें एन का वैल्यू क्या है, इवन है, तो वहां पे प्रोडक्ट ऑफ रूट्स का वैल्यू माइनस वन होता है, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट ऑफ रूट्स थोड़ा सा डिपेंड करता है कि एन ऑड है कि एन इवन है, ठीक है। और हाँ, इसमें भी क्या होता है कि अगर आप एनथ रूट ऑफ यूनिटी के जितने भी रूट्स है, एन नंबर ऑफ रूट्स है, एन नंबर ऑफ रूट्स को प्लॉट करोगे आर्गन प्लेन पे तो आपको एक रेगुलर पॉलीगन मिलेगा। आपको क्या मिलेगा, जो डायग्राम जैसे वहां पे क्या बन रहा था, ट्राइंगल, क्योंकि वहां पे तीन ही रूट है, यहाँ पे कितने रूट है, यहाँ पे एन नंबर ऑफ रूट है, तो एन नंबर ऑफ रूट को प्लॉट करोगे तो बेसिकली क्या मिलेगा, एक रेगुलर पॉलीगन मिलेगा जिसका सेंटर क्या होगा, जिसका सेंटर ओरिजिन होगा। और ये जो एंगल होता है ना, जैसे यहां से मैं यहां चला गया, ऐसा होगा ना, टक टक टक, ये, ये बेसिकली घड़ी की तरह है, घड़ी की तरह चले गए, टक टक टक। तो एक बार जब टक होगा तो उसमें कितना एंगल ये चलेगा, एंगल चलेगा टू पाई बाई एन, यही वाला angle two pi by N angle ये चलता है, ये घड़ी की तरह है, ऐसा टक टू पाई बाई एन गया, फिर से टक, फिर से एक और टू पाई बाई एन, फिर से एक और टू पाई बाई एन, और जो बनता जाएगा वो बनता जाएगा आपका, ये, ये क्या डायग्राम बनेगा, रेगुलर पॉलीगन बनेगा अल्टीमेटली। और स्टार्ट हमेशा यहीं से होता है, ठीक है। वन क्योंकि इसका एक वन ऑफ द रूट है, वन कॉमा जीरो क्या है, वन ऑफ द रूट है, तो वहां से चालू करो और ऐसे टक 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 <laughs> सारे के सारे रूट्स आपके, है ना, ऐसे टक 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 करके ये पूरा पॉलीगन आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज आई होप कि आपको क्लियर है। एक इसमें इंपॉर्टेंट रिजल्ट भी होता है, है ना, अगर आपके पास कोई भी एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है, ये रिजल्ट इंडिपेंडेंट है, ठीक है, तो आप कभी भी लगा सकते हो। अगर जैसे मान लो ये रिजल्ट आपको यूज कब करना है, अगर आपको एग्जाम में ऐसा बोला जाए कि एक ट्राइंगल है जो कि इक्विलेटरल है और उसके वर्टेक्स है Z one, Z two, Z three, so if there is a triangle which is given that it is equilateral triangle and vertices are given as Z1, Z2, Z3, तो उसमें दो रिजल्ट है जो आप लगा सकते हो। पहला रिजल्ट यह है कि Z1 square plus Z2 square plus Z3 square का वैल्यू ये AB plus BC plus CA, उसकी तरह आप याद कर सकते हो। तो ये एक तो रिजल्ट है, और दूसरा रिजल्ट ये कि थ्री जेड नॉट, जेड नॉट जो है वो बेसिकली इस इक्विलेटरल ट्राइंगल का सेंट्रोइड है। अब सेंट्रोइड बोलो या सरकम सेंटर बोलो या ऑर्थो सेंटर बोलो, कुछ भी बोलो, सब सेम ही है, क्योंकि इक्विलेटरल ट्राइंगल है। तो कुछ भी एक बोल दो, सरकम सेंटर भी बोल सकते हो, सेंट्रोइड भी बोल सकते हो, सब तो सेम ही होगा ना यार, तो कोई भी एक बोल दो आप, ठीक है। तो प्रॉपर्टी ये होती है कि अगर आपको लेट से कि इक्विलेटरल ट्राइंगल में कभी भी सेंट्रोइड निकालना है या सरकम सेंटर निकालना है, you can use this property also. Three Z naught square will be equal to Z one square plus Z two square plus Z three square, और ये जो वैल्यू है ये इसके बराबर भी होती है, ठीक है। सो दिस, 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 ये सब बराबर है, ये आपस में सब बराबर है, बट ये रिजल्ट वैलिड है ओनली फॉर इक्विलेटरल ट्राइंगल। तो अगर कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि Z one, Z two, Z three are the vertices of equilateral triangle, तुरंत ये रिजल्ट लगा देना, आपका आंसर आ जाएगा।
इतना ही बस आपको याद करना है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अब ज्योमेट्री बेस्ड प्रॉब्लम्स पे आते हैं कि भाई लोकस कब, लोकस क्या क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं बात करता हूं इस तरह का जो फॉर्मेट होता है, है ना, जब भी बेसिकली देखो इस तरह का फॉर्मेट होगा, जब भी फॉर ये चारों के चारों अगर आप देखोगे तो ये फॉर्मेट तो यही है ना, Z one minus Z two का मॉड्यूलस, ये वाला फॉर्मेट। तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, Z one minus Z two का मॉड्यूलस रिप्रेजेंट करता है distance between, this is nothing but it is distance between two complex numbers Z1 and Z2, ठीक है, distance between Z1 and Z2। जैसे यहां पे जो लिखा हुआ है ये क्या रिप्रेजेंट करेगा फिर, तो ये रिप्रेजेंट करेगा डिस्टेंस बिटवीन Z and दूसरा जो कॉम्प्लेक्स नंबर है वो माइनस वन आएगा, समझ गए ना, क्योंकि ये लिखा हुआ है Z माइनस माइनस वन लिखा हुआ है। अरे चमका कि नहीं, चमक गया होगा ना, Z माइनस माइनस वन ही तो लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये एक Z है और एक माइनस वन है, तो Z और माइनस वन के बीच में distance, this is nothing but this represents the distance between z and minus one. This will represent the distance between z, z मतलब वही x comma y, और दूसरा जो पॉइंट है वो ये आ जाएगा टू कॉमा माइनस थ्री, ठीक है। माइनस कॉमन ले लेना, मतलब बेसिकली ये लिखा हुआ है z minus two minus three iota, ऐसा लिखा हुआ है, राइट। तो बेसिकली ये एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, उन दोनों के बीच का डिस्टेंस हमेशा बीच में माइनस होना चाहिए, ठीक है। ये रिप्रेजेंट करेगा z और जीरो कॉमा वन के बीच का डिस्टेंस, क्योंकि आयोटा आ जाएगा ना, दूसरा जो पॉइंट है वो आयोटा है, और ये रिप्रेजेंट करेगा z and two comma zero के बीच का डिस्टेंस। तो z is basically, मान लो कि कोई एक रैंडम सा पॉइंट है x comma y, उसका डिस्टेंस टू कॉमा जीरो से, that is represented by this. तो ये हमेशा डिस्टेंस होता है, ये आप ध्यान रखना, कभी भी कुछ भी पूछा जाए इट इज ऑलवेज डिस्टेंस, ठीक है। अब अब हम बात करेंगे इक्वेशन ऑफ सर्कल की। सर्कल की जो इक्वेशन होती है उसके डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं। तो या तो आपको इस तरह से दे सकता है, है ना, mod z equal to r. अगर mod z equal to r given है, मतलब इसका जो सेंटर है वो जीरो कॉमा जीरो है और जो रेडियस है वो r है। अगर इस फॉर्मेट में गिवन है तो जो सेंटर है वो z not है और जो रेडियस है वो अभी भी r है। और अगर इस फॉर्मेट में गिवन है, ये हम बेसिकली वहां पे भी पढ़ते हैं ना कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी, x ये ये बेसिकली क्या है, z z bar, z z bar मतलब मॉड z का स्क्वायर, और मॉड z का स्क्वायर क्या आएगा, मॉड z होता है under root of x square plus y square, उसका स्क्वायर, तो रूट हट जाएगा ना, तो ये x square plus y square आएगा, फिर ये आएगा two g x two f y और प्लस सी। तो ये वैसा वाला फॉर्मेट ही है। इसका सेंटर क्या होता है, मान लो अगर कभी भी एग्जाम में इस फॉर्मेट में आपको इक्वेशन दे दी तो आपको सेंटर और रेडियस निकालना आना चाहिए बस, है ना। तो सेंटर होता है माइनस ए, माइनस ए कर दो बस, वो सेंटर होता है, और रेडियस रेडियस वहां पे क्या होता है, रेडियस वहां पे जैसे वहां पे minus g comma minus f होता था ना, तो इसीलिए यहाँ पे माइनस ए। अब ये ए अपने आप में एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, है ना। लेट से कि ए आपको गिवन है टू प्लस थ्री आयोटा, तो आपका सेंटर क्या हो जाएगा, सेंटर है माइनस ए, माइनस ए मतलब आपका सेंटर होगा दिस, ठीक है, ये आपका सेंटर होगा। तो centre is always minus a. और रेडियस, रेडियस वहां पे होता था g square plus f square minus c, तो g square plus f square की जगह बस मॉड्यूलस ऑफ ए स्क्वायर आ जाएगा और माइनस बी आ जाएगा। यहाँ पे जो कांस्टेंट टर्म है वो बी है, ठीक है। यहाँ पे जो बी होगा वो हमेशा रियल नंबर होगा। ये जो ए है, ए या अल्फा जो भी आपको दिख रहा है वो बेसिकली एक कॉम्प्लेक्स नंबर होगा। तो इसका मॉड्यूलस का स्क्वायर माइनस बी, तो सेंटर रेडियस निकालना आपको बेसिकली यहाँ पे आना चाहिए। और आगे बढ़ते हैं, देखो यार ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है ज्योमेट्री में, आर्ग्यूमेंट और मॉड्यूलस वाली कहानी। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा आर्ग्यूमेंट वाली कहानी। आर्ग्यूमेंट में जो स्टैंडर्ड क्वेश्चन आता है लोकस वाले, है ना, वो इन तीन केस में से ही आपको कोई ना कोई एक केस आपको पूछा जाएगा एग्जाम में। अगर इस तरह का फॉर्मेट गिवन है, argument of z minus z one, z minus z two, यहाँ पे z one z two तो फिक्स पॉइंट है, z जो है वो वेरिएबल है, तो z का लोकस पूछा है, z क्या है वेरिएबल है, z का लोकस पूछा है, z one z two fix point है, तो वो मेंशन्ड होंगे, है ना। एग्जाम में जैसे क्वेश्चन आएगा तो ऐसा आ सकता है कि भाई आर्ग्यूमेंट ऑफ, इस तरह के आपने पी वाई क्यू में बहुत सारे देखे भी होंगे, z minus iota upon z plus one या ऐसा कुछ, ठीक है। This is equal to let से आपको दे दिया पाई, समथिंग लाइक दिस। अब आपको बोलेंगे कि z का लोकस बताओ, है ना, कि z किस पे लाई करेगा, स्ट्रेट लाइन पे लाई करेगा, सर्कल पे लाई करेगा, पैराबोला पे लाई करेगा, ऐसे कुछ ऑप्शंस भी बना देंगे, है ना, कुछ भी ऑप्शंस बना देंगे। तो बस यहाँ पे आप देखो, इससे कंपेयर करोगे तो एक्चुअली जो z1 है आपका, z1 क्या है, z1 आयोटा है और जो z2 है वो माइनस वन है। आप अगर ठीक से कंपेयर करोगे तो माइनस वन है, मतलब बेसिकली ये है जीरो कॉमा वन और ये है माइनस वन कॉमा जीरो, ठीक है। तो फिर आप इसको प्लॉट कर सकते हो, जीरो कॉमा वन कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, और दूसरा जो पॉइंट है वो माइनस वन कॉमा जीरो वो यहाँ पे आएगा। तो ये z2 है, ये z1 है, ये line segment joining z1 z2 हो जाएगा, ठीक है। ये line segment joining z1 z2 ये हो जाएगा, समझ में आया। और अब अगर इक्वल टू पाई बोला है, देखो जब भी इक्वल टू पाई बोला है ना तो आपका लोकस यही आता है, ग्रीन ग्रीन मैच कर लो। अगर थीटा का वैल्यू, अगर थीटा का वैल्यू पाई गिवन है एग्जाम में, एग्जाम में अगर इक्वल टू पाई बोल दिया तो जब भी इक्वल टू पाई होता है तो लोकस आपका आएगा लाइन सेगमेंट। तो लोकस क्या हो गया, locus is this, this line segment is the answer. अगर ये क्वेश्चन है तो answer is line segment joining Z one Z two. अगर आपको थीटा का वैल्यू जीरो गिवन है, अगर थीटा का वैल्यू जीरो गिवन है तो उस केस में ये ऑरेंज वाला लोकस आएगा, मतलब basically it is outside Z one Z two, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, बीच वाला नहीं। बीच वाला तब आएगा जब थीटा पाई गिवन है। अगर थीटा जीरो गिवन है तो फिर ये डाइवर्जिंग रेस है ना, ये वाली रे और ये वाली रे भी ऑरेंज वाला, तो ये ऑरेंज ऑरेंज, वो लोकस तब आएगा। डाइवर्जिंग रे कब आएगी? डाइवर्जिंग रे तब आएगी जब थीटा गिवन है जीरो, थीटा पाई गिवन है तो ग्रीन वाला आएगा। अगर थीटा का value plus minus pi by two given है तो, अगर plus pi by two given है तो ऊपर वाला सेमी सर्कल, और minus pi by two given है तो नीचे वाला सेमी सर्कल। और अगर थीटा का वैल्यू इनमें से कुछ भी नहीं है, ना तो जीरो है ना पाई है ना plus minus pi by two है, ना तो ये है ना ये है, इनमें से कुछ भी नहीं है, है ना, फर्स्ट केस भी नहीं है सेकंड केस भी नहीं है, तो अगर थीटा का वैल्यू इनमें से कुछ भी नहीं है तो उस केस में आपका जो लोकस आएगा वो आएगा आर्क, या तो मेजर आर्क आएगा या माइनर आर्क आएगा। इसमें भी बेसिकली ये होता है कि मेजर आर्क तभी आता है जब आपका जो थीटा एंगल है वो एक्यूट एंगल होगा। अगर एक्यूट एंगल गिवन है ना, जैसे मान लो equal to pi by four बोल दिया मैंने, है ना, तो ये ये कैसा एंगल हुआ, पाई बाई फोर मतलब फोर्टी फाइव डिग्री, तो ये तो एक्यूट एंगल है। एक्यूट एंगल होगा तो मेजर आर्क आएगा हमेशा लोकस। और अगर आपको थीटा ऑब्ट्यूस एंगल गिवन है, मान लो कि मैं पाई बाई फोर हटा के टू पाई बाई थ्री कर दूं, तो उसमें अगर ऑब्ट्यूस एंगल गिवन है तो आपका जो लोकस आएगा वो आएगा माइनर आर्क। तो मेजर तभी आता है जब एक्यूट होता है, माइनर आर्क तभी आता है जब ऑब्ट्यूस होता है। ठीक है, तो ये सब कुछ क्लियर हो गया। जीरो है तो डाइवर्जिंग रे, पाई है तो line segment joining Z one Z two, plus minus pi by two है तो सेमी सर्कल्स, और अगर इनमें से कुछ भी नहीं है तो देख लो कि एक्यूट है कि ऑब्ट्यूस है, उसके अकॉर्डिंगली आपको ये आर्क आ जाएगा। बट बहुत बार क्या होता है ना, JEE के पीवाईक्यूज आप करोगे तो ये जो जो आर्क है उनको सर्कल की तरह ही ट्रीट कर लेते हैं। आपको एक ऑप्शन में होगा कि लेट से एक ऑप्शन है कि लोकस इज अ सर्कल, दूसरा ऑप्शन है कि locus is a straight line, तीसरा ऑप्शन है कि लोकस इज पैराबोला, और एक ऑप्शन है कि नन ऑफ दीज। तो आप सर्कल मार्क कर सकते हो, मेजर आर्क, माइनर आर्क और सर्कल, वो एक ही बात मान के चलते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस में मैंने ऐसा देखा है, सेमी सर्कल को भी वो सर्कल ही मान के चलते हैं, कभी कभी तो इसका सेंटर भी पूछा हुआ है एक दो बार तो। ठीक है, तो आप सेंटर्स भी निकाल सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, अगर ये आ गया ये आ गया तो मिड पॉइंट आ जाएगा ना यार। मिड पॉइंट कैसे आएगा, सेक्शन फॉर्मूला से, Z one plus Z two by two, तो सीधा मिड पॉइंट आ जाएगा, वो सेंटर होगा। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं मॉड्यूलस की। तो मॉड्यूलस में जो लोकस वाले सवाल आते हैं, है ना, उसमें फॉर्मेट ये रहता है, यहाँ पे आर्ग्यूमेंट था, यहाँ पे मॉड्यूलस है, मॉड्यूलस इक्वल टू के। अब इसमें दो केसेस है, या तो के का वैल्यू वन होगा या k का वैल्यू वन नहीं होगा। अगर k का वैल्यू वन गिवन है एग्जाम में, अगर जैसे मान लो फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन आप ऐसा ले लो, z minus one upon z plus one, इसका मॉड्यूलस और इक्वल टू वन दिया है। जब भी इक्वल टू वन दिया होगा ना, k का वैल्यू अगर वन दिया है तो लोकस क्या आएगा, लोकस आएगा perpendicular bisector of line segment joining z1 z2। यहाँ पे z1 का वैल्यू कितना है, अगर आप कंपेयर करोगे इसको और इसको, तो z1 का वैल्यू वन है और z2 जो नीचे होता है, नीचे वाला जो है वो माइनस वन आएगा बेसिकली। तो ये वन मतलब वन कॉमा जीरो ना, वन प्लस आयोटा जीरो, और माइनस वन का मतलब माइनस वन कॉमा जीरो है ना। तो आप ये इसको प्लॉट करो, वन कॉमा जीरो यहाँ पे आएगा, वन कॉमा जीरो, ये माइनस वन कॉमा जीरो, तो ये लाइन सेगमेंट आएगी है ना, इनको ज्वाइन करेंगे तो एक लाइन सेगमेंट आएगी। उस लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, इसका जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा ये, this will be the locus of, this will be the locus of z, है ना। तो हमेशा लोकस क्या आता है, अगर k का वैल्यू वन है तो लोकस आपका आएगा perpendicular bisector of line segment joining z1 z2, और अगर k का वैल्यू वन नहीं है तो लोकस आएगा सर्कल। इन दैट, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो, है ना, अब अपने पास यहां पे कर लेते हैं, चलो जैसे फॉर एग्जांपल मान लो z minus one upon z plus one, ठीक है, इसका वैल्यू आपको टू दे दिया, तो यहां पे z का लोकस क्या आएगा, यहां पे सर्कल आएगा। सर्कल कैसे आएगा, देखो आप ये सर्कल की इक्वेशन निकाल भी सकते हो। इनफैक्ट अभी रिसेंट ईयर्स में इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो हमने प्रॉपर्टी लगा के इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद इसको स्क्वायर कर दो तीनों को, ठीक है। अब z का वैल्यू पुट कर दो x प्लस आई वाई, अगर z का वैल्यू पुट करेंगे x प्लस आई वाई, इन दोनों को क्लब कर दिया मैंने, ठीक है, आई वाई इसका मॉड्यूलस का स्क्वायर इधर हो जाएगा फोर, इधर भी आप इधर आ जाएगा x plus one plus I Y, है ना, z का वैल्यू पुट कर दिया बेसिकली। अब z का वैल्यू पुट कर दिया तो ये आ जाएगा x माइनस वन का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, और यहाँ पे आ जाएगा x प्लस वन का स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर। अब अगर आप इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर दोगे तो एक सर्कल की इक्वेशन आ जाएगी ना, x square three x square plus three y square plus something something something, तो पूरी सर्कल की इक्वेशन आ जाएगी। तो वो सर्कल की इक्वेशन निकालते कैसे है वो भी क्लियर है। लोकस तो सर्कल आएगा, अगर k का value not equal to one है, आपने टू ले लो, थ्री ले लो, फोर ले लो, कुछ भी ले लो, तो सर्कल आएगा। और सर्कल की इक्वेशन निकालते कैसे, तो z का वैल्यू पुट कर दो x प्लस आई वाई, वो इक्वेशन भी निकल जाएगी। तो लोकस का यार जो भी सवाल आएगा वो इसी में से आएगा, या तो मॉड्यूलस के अराउंड आ सकता है, आर्ग्यूमेंट के अराउंड आ सकता है, या फिर आपको सर्कल की इक्वेशन देके सेंटर वगैरह निकालने के लिए बोलेंगे, ठीक है। तो इसी तरह का मतलब लगभग लगभग या डिस्टेंस फॉर्मूला के ऊपर कभी कभी वो भी पूछता है कि डिस्टेंस को मैक्सिमाइज करो, मिनिमाइज करो। तो कुछ नहीं होता है, जैसे मान लो एक पॉइंट मैंने आपको दे दिया which is two comma zero, फिर क्या करेंगे, एक सर्कल की इक्वेशन दे देंगे, फिर बोलेंगे कि z जो है वो कहीं ना कहीं इस सर्कल के ऊपर है। आपको बोलेंगे कि z और ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर है वो z1 है मान लो फॉर एग्जांपल, तो आपको बोलेंगे कि z माइनस z1 का मैक्सिमम वैल्यू बताओ। तो कुछ नहीं, ये जो डिस्टेंस है उसको मैक्सिमाइज करना है। तो ये डिस्टेंस मैक्सिमम तभी आएगा ना जब पॉइंट z आप यहां पे लोगे, तो बस ये आएगा मैक्सिमम डिस्टेंस। तो आप क्या कर सकते हो, आप सेंटर से डिस्टेंस निकाल सकते हो, तो ये डिस्टेंस आ जाएगा, यस और नो। सेंटर से डिस्टेंस निकाल लो, सेंटर से डिस्टेंस निकाल लोगे तो ये डिस्टेंस आ जाएगा, और उसमें प्लस आप कर दो रेडियस, रेडियस को प्लस कर दो। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपको JEE में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आई होप कि ये सारी चीजें क्लियर होगी, ठीक है। इसी के साथ कॉम्प्लेक्स नंबर का जो क्विक हमने रिवीजन है वो कंप्लीट किया है। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो डेफिनेटली इसको लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर देना, एंड डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। इसी तरह के और भी सेशंस यहाँ पे हम, अ, डालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। All the best and definitely मचाएंगे।